जय श्री कृष्णा। जन्माष्टमी आ रही है और जन्माष्टमी के दिन आप भगवान श्री कृष्ण के कौन से मंत्रों का जाप करें जिससे आपकी हर इच्छा पूरी हो जाएगी। मंत्रों के जाप का फल वैसे तो हमेशा ही मिलता है, लेकिन कुछ एक ऐसे विशेष मुहूर्त होते हैं, विशेष दिन होते हैं जिस दिन यदि हम भगवान की पूजा अर्चना के साथ साथ ही मंत्रों का जाप करें तो हमारी इच्छा बहुत ही आसानी से और जल्दी से पूरी हो जाती है। मंत्रों के जाप से हमारी जो आत्मा की आवाज़ है वो परमात्मा तक पहुंचती है। हमारे भाव, हमारी प्रार्थना, हमारे शब्द और हमारे मंत्रों का जाप जब भगवान तक पहुंचते हैं तो फिर हमारी हर इच्छा पूरी हो जाती है। इस जन्माष्टमी के पावन पर्व पर, पावन अवसर पर आप भगवान श्री कृष्ण के कौन-कौन से मंत्रों का जाप कर सकते हैं, आप कौन-कौन से मंत्रों को सुन सकते हैं, आप कौन-कौन से मंत्रों को लिख सकते हैं जिससे आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। आइए जान लेते हैं। सबसे पहले सबसे ज़्यादा शक्तिशाली जो मंत्र है ओम क्लीं कृष्णाय नमः। आप इस मंत्र को 108 टाइम जाप जरूर कीजिएगा। वैसे तो आपको इस मंत्र को जन्माष्टमी के दिन सुबह से लेकर रात तक आप कितने भी बार चैंट कर सकते हैं, क्योंकि जन्माष्टमी के दिन किए गए मंत्र जाप, की गई प्रार्थना सीधा भगवान के पास तक पहुंचती है। आप अपनी एक इच्छा को बोल दीजिए और इस मंत्र का जाप शुरू कर दीजिए। आप दिन भर कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि एक जगह, जगह बैठकर ही करना है। आप इन मंत्र, इस मंत्र को सुबह शाम आप चलते फिरते भी कर सकते हैं। आपके भाव का शुद्ध होना ज़्यादा ज़रूरी है। भाव को शुद्ध रखिए, अपने मन को पवित्र रखिए और विश्वास को दृढ़ रखिए। मीन्स आपका जो विश्वास है वो मजबूत होना चाहिए, फिर आपको इस मंत्र का रिजल्ट जो है, परिणाम है, वो बहुत ही शानदार मिलेगा। या यदि आप किसी काम में व्यस्त हैं तो आप इस मंत्र की चैंटिंग को भी सुन सकते हैं। उसके बाद भगवान कृष्ण का दूसरा जो महामंत्र है, जिसे महामंत्र बोला जाता है, जिसके जाप करने से हमारी जिंदगी में सकारात्मकता आती है, हमें श्री राम भगवान और श्री कृष्ण भगवान का आशीर्वाद एक साथ प्राप्त होता है, वो महामंत्र है हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। आपको इसका जाप करना है।
जब आप इस मंत्र का जाप करेंगे तो आपके अंदर आपको खुद ही एक पॉजिटिविटी फील होगी। आपको ऐसा महसूस होगा जैसे आप भगवान से कनेक्ट हो चुके हैं, आपका भगवान से सीधा संपर्क हो चुका है। आप इसे बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट के साथ में, विश्वास के साथ में कीजिए। आपको ऐसा, ऐसी जो फीलिंग है वो ज़रूर आएगी कि भगवान आपके साथ ही है, उनका आशीर्वाद आपके साथ है। उसके बाद भगवान श्री कृष्ण का एक मंत्र है गोकुल नाथाय नमः। आप इसका भी जाप कर सकते हैं। मंत्रों में बहुत ज़्यादा शक्ति होती है। इसके पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि जितने ज़्यादा विश्वास से आप मंत्रों का जाप करेंगे उतने ही जल्दी आपको और उतना ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। इस जन्माष्टमी पर आप भी भगवान श्री कृष्ण के मंत्रों का जाप कीजिए और अपनी इच्छा को पूरी कर लीजिए। भगवान श्री कृष्ण की कृपा आप सभी पर हमेशा ही बनी रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और भी इसी तरह के मंत्रास, Law Of Attraction की Amazing Technique, spiritual remedies, self love, angel numbers और Universe Messages देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much. Hare Krishna.